तो हेलो दोस्तों आपसे लोगा स्वागत है आपके अपने चनल सूरज के रिव्यू में तो फ्रेंड्स आज मैं बात करने वाला हूँ एस एक ऐसी तूफवानी पाइरेट्स ऑफ केरी ओ सोरी दिवरा मुई के बारे में भाई लेकिन इसमें बात करने से पहले मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं बात कैसे करूँ क्यूंकि समझाया उस चीश को जाता है जो खुद अपन समझ पाते हैं कुछ भी तो सबसे पहले सूर करूँगा इस मुवी की स्टोरी से थोड़ा सा कोसिस करूँगा जो मुझे समझ में आई है क्या वो आपको समझ में आती है प्लेज हमारे कमेट बता देना क्या आपको ये मुवी की स्टोरी समझ में आ रही है आपने मुवी देख लिया है तो भी आप कमेट कर सकते हैं it's only free of cost नए है तो सब्सक्राइब कर लो फ्री आफ कोश्ट तो दोस्तों बात करने वाले हैं देवरा मुवी की स्टोरी के बारे में देवरा मुवी के स्टोरी बाई एकदम से सिंपल है सिंपल है जो समझ में नहीं आता हूं मेरे लिए सिंपल ही होता है तो कि ये मुवी क्या कॉपी हो गया यहस दिस इच कॉपी कुछ भी तो भाई जोकस अपार्ट इस मुवी के बारे में बात करेंगे इस मुवी की स्टोरी में आपको दिखाए जाता है कि कुछ एक ऐसे गाओ के कभीले है जो आजादी से पहले सरकार के साथ मिलके जो फ्रीडम की fight लड़ा करते थे अंगरी जो से पहले भी अंगरी जो के आते टाइम भी अंगरी जो बात भी अभी मतलब उनके पास कोई काम देंदा नहीं है जैसा कि देश के काफी सारे engineers के पास भी नहीं है इस सज्जन को क्या तकलीब है भई? क्या तकलीब है इनको? इस सारा काम लग छोड़ देते हैं, इसके बाद में भाई अचनक से गायब हो जाते हैं यह कहके कि जब जब मुझी जरुवत होगी मेरी जरुवत होगी, मैं वहां पर उपस्तित रहूँगा और उसके बाद में इस काम को take over करते हैं उनके लड़के जो उनकी है same to same carbon copy अभी इसके बाद में movie आपको देखना पड़ेगा कि movie में आगे क्या क्या होता है क्या क्या चीजे होती है भाई movie का story आपे समस सोचना मैंने बताया था उतना ही था no also a suspense कोई spoiler नहीं just a suspense अब बात करते हैं movie में आगे की story की तो भाई movie को आगे जैसे बढ़ती हम देखते हैं कि movie खतम हो गई है तो भाई मेरे कुछ questions है इस movie को लेके तो वह मैं आपको एक one by one बताने वाला हूं सबसे पहले चीज़ तो इतने चोड़ी से story के लिए भाई इतना साथा time क्यूं लिया गया क्यूं बतायो वाई दूसरी चीज मेरे मेरे दिमाग में जो चल रही है वो यह है कि भाई जो समुंदर था वो इतना बड़ा होता है गहरा होता है डरावना होता है उसमें ये लोग किंडा गार्डेन की तरह fight किस तरह से कर पा रहे थे illogical हो भाई शिट तीसरा question मेरे माइंड में जो चल रहा है वो ये था कि इस मूवी के अंदर आपको दिखाया जाता है एक लड़की को जो मूवी की में लीड हीरोईन है और उसका रोल बस उतना ही होता है जितना उस मूवी को ग्लैमर के लिए चाहिए था देसे जगें वा 20's की टाइम की मूवी का जो screen play है जो shots है scenes है उसमें भाई इतने advance और 2024 का music कैसे ला रहे हो भाई कैसे बतायो वाई कुछ इस तरह के questions के साथ मैं भाई theater से बाहर निकला हूँ और अभी तक मैं इस mystery को solve करने की कोशिश कर रहा हूँ इस रहस्य को जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि इतनी रहस्य मही movie मैंने कैसे देख लिया अब इस गुत्य को सुल्जाने के लिए मुझे काफी समय लगने व जिसे के मैं आपके माइन को पढ़के थोड़ा समय स्टोरी को समझने की और कोसिश कर लेता हूँ तो वाई इसी के साथ इस movie के review को यह कदम करों में एक तरब से इसको रहेगा भाई एक से भले दो मतलब कि 2 star out of 5 stars अगर आपने नहीं देखा तो मुवी को देख लो ठीक है आए में तो देख लो और इसी के साथ जैहंद वंदे मात्रम मिलता हूं नेक्स तोडियो में हो भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो